स्वागत है बच्चों आपका Self Study के चैनल में। और आज की हम अपनी इस वीडियो में एक करंट टॉपिक रहा है, ग्यारह तारीख ग्यारह नवंबर को कर्नाटक में onake obavva jayanti के रूप में बनाया गया है। तो हम onake obavva जो वीर महिला, वीर योद्धा महिला जो थी, उनके बारे में हम जानने वाले हैं कि ये कौन थी और इन्होंने ऐसा क्या किया था कि आज इनके बारे में कर्नाटक में onake obavva jayanti के रूप में मनाया जा रहा है। और इनको समझने के लिए मैं आप लोगों को कुछ चीज़ें बता देता हूँ। जैसे कि हमारे उत्तर भारत में एक लाइन बोली जाती है ना, खूब लड़ी मर्दानी वो तो झांसी वाली रानी थी। जैसे यहाँ पर एक तरीके की जो लाइन बोलकर छोटी-छोटी बच्चियों को वीरता का, वीरता अगर वो काम करती हैं तो उन्हें संबोधित किया जाता है झांसी की रानी कहकर। ऐसे ही कर्नाटक में भी छोटी-छोटी बच्चियों को, ये देख रहे हो, आपके लिए मैं एक इमेज यहाँ पर लेकर आया हूँ, बहुत सारी इमेज थी। अगर आप इंटरनेट के ऊपर सर्च करेंगे onake obavva तो छोटी-छोटी बच्चियां उनके तरीके की ड्रेस पहनकर और हाथ में ये एक ल-, एक तरीके का एक लकड़ी, मतलब मोटी सी एक लकड़ी लेकर आ, खड़ी हैं। तो इनके पीछे कहानी है। कर्नाटक में लोक कथाएं, फेरी टेल्स सुनाई जाती हैं छोटी-छोटी बच्चियों को, और जब भी वो कोई वीरता का काम करती हैं, बढ़िया काम करती हैं, तो onake obavva के रूप में उनको पुकारा जाता है। तो इनका इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, बहुत गर्व से बनाया जाता है, बहुत सारी चीज़ें इनके नाम पर कर्नाटक के अंदर है। इवन बेंगलुरु के अंदर पुलिस की बात कर लूँ, जो महिला पुलिस है, तो ओबावा स्क्वाड के नाम से पुलिस का गठन किया गया है। चित्रकूट में जहाँ पर, चित्रदुर्ग में जहाँ पर ये इन्होंने ये वीरता का काम किया था, अभी थोड़ी देर में आ रहा हूँ उसके ऊपर, वहाँ पर जो महिला है वहाँ पर onake obavva बटालियन के नाम से वो पुलिस महिला का निर्माण किया गया है। इवन onake obavva के ऊपर मूवीज बन चुकी हैं। onake obavva के नाम से चित्रदुर्ग के अंदर एक स्टेडियम भी है। तो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है इनका। तो ऐसा नहीं है कि आ, कोई भी ऐसे मैंने आप लोगों को बताने के लिए रख लिया हो, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। एक वीरांगना है हमारे देश की, तो उनके बारे में आपको जानने को मिलेगा। इंडियन एक्सप्रेस के अंदर आई थी, वहां से मैंने आप लोगों के लिए इस चीज़ को मैं लेकर आया हूं ताकि आपको भी पता चले कि सोर्स क्या है, आप जाकर यहां पर भी पढ़ सकते हैं। ग्यारह नवंबर को कर्नाटक में सेलिब्रेट किया गया है एक Warrior Woman onake obavva की Birth Anniversary को जयंती मनाई गई है यहाँ पर। ओके, चलिए आपके अब थोड़ी सी कहानी बता देता हूँ इनके बारे में कौन है। देखिए मैसूर, ये रहा, ये कहाँ गया, अरे मैसूर, हैदर अली, हैदर अली जो कौन थे, टीपू सुल्तान के पिता, उनसे पहले की बात है। तो मैसूर में एक घराना हुआ करता था, आ, मैं यहाँ पर दिखाता हूँ, ये रहा। मैसूर के पास एक यहाँ पर चित्रदुर्ग, एक किंगडम जिसको कहा जाता है मदकारी नायका, मदकारी नायका का जो एक राजघराना हुआ करता था, कहाँ पर, चित्रदुर्ग में। ये चित्रदुर्ग कहाँ है, बेंगलुरु से दो सौ किलोमीटर दूर है ये। तो यहाँ पर क्या था, इस चित्रदुर्ग में यहाँ पर आप देख पा रहे हो ना, ये एक महल है या एक फोर्ट है, किला है। तो यहाँ हैदर अली से पहले हैदर अली का यहाँ पर शासन नहीं हुआ करता था, तो यहाँ पर बहुत सुरक्षित माना जाता था। यहाँ पर बहुत ज़्यादा सुरक्षित थी, पहरा बहुत बढ़िया दिया जाता था, बहुत मतलब कह सकते हैं कि हर जगह पर मतलब सिपाहियों को लगा रखा था। यहाँ पर किसी किसी को जाना मतलब इतना आसान नहीं था कि अंदर जाके एंट्री मतलब इनके ऊपर हमला कर सके, ऐसा बिल्कुल नहीं था यहाँ पे। तो क्या हुआ, जो आप ये देख पा रहे हो चित्रदुर्ग का जो महल है, यहाँ पर क्या होता था, मतलब यहाँ पर लोगों को खड़ा किया जाता है या सिपाहियों को खड़ा किया जाता था किले के ऊपर, गार्ड कहते हैं इनको, जिन गार्ड को यहाँ पर खड़ा किया जाता था वो रखवाली करते थे। वो आते हुए कोई भी अगर यहाँ पर कोई आ रहा है तो वो आते हुए को देख लेते थे और देखने के बाद वो बाकी की सेना को मतलब रणभेदी बांसुरी बजाकर वॉर्न किया करते थे कि हाँ भाई दुश्मन आ चुके हैं, अपराधी आ चुके हैं या फिर हमला हो चुका है, तो तैयार हो जाओ हमले करने के लिए, लड़ने के लिए। तो यहाँ पर लोगों को मतलब यहाँ खड़ा किया जाता था। तो क्या था, वो गार्ड जो थे उस गार्ड में, उन गार्ड में से एक मिनट, हाँ एक मिनट, ये रहा। तो onake obavva के जो उन गार्ड में से एक जो गार्ड है मुड़ा हनुमा, मुड़ा हनुमा कहले, कहले मुड़ा हनुमा इनका पूरा नाम है हनुमा। तो इनकी ड्यूटी थी यहाँ पर, इस गार्ड, इन गार्ड की ड्यूटी थी यहाँ पर। अब क्या हुआ, दोपहर का टाइम था, दोपहर के टाइम में इनको भूख लगी और ये घर पे गए। होता है ना लंच टाइम हो गया, तो लंच टाइम में जब ये घर पे गए तो ये जो व्यक्ति हैं जिनका मैंने आपको नाम बताया, कहले मुड़ा हनुमा, ये पतिदेव हैं onake obavva के। onake obavva जो है वो इनकी पत्नी है। तब ये जब ये घर पे गए, कहले, कहले मुड़ा हनुमा, तो जब ये घर पे गए तो यहाँ पर इनके खाने के लिए इनकी पत्नी ने यानी onake obavva ने खाना परोसा और खाना परोसने के बाद जब इनको पानी देने लगे तो इनको पता चला कि पानी तो है ही नहीं, मतलब जब मटका मटके में पानी देखा तो मटके में पानी नहीं था। अब ऐसा नहीं है कि मैं वहां पर था, मैं सारी चीजें आप लोगों को ऐसे बता पा रहा हूँ, ये लोक कथाएं हैं, वहां पर सुनाई जाती है कर्नाटक में। तो जब इन्होंने देखा कि मटके में पानी नहीं है तो यहाँ पर ये बाहर गए, बाहर के अपने पतिदेव को कहा कि आप रुकिए, मैं बाहर से पानी लेकर आती हूँ। तो क्योंकि बाहर एक कुआं होगा, पानी का स्रोत होगा, तो उस पानी, उस स्रोत में से पानी जब लेने गए तो जब ये गई तो इन्होंने देखा कि कुछ लोग, कुछ लोग यहाँ पर, यहाँ पर इन्होंने आवाजें सुनी और ये देखा कि कुछ लोग वो अंदर आने की कोशिश कर रहे हैं। उस वक्त क्या था, जब ये खाना खाने गए थे इनके पतिदेव, तो हम हैदर अली ने यहाँ पर हमला करने की मतलब सेना भेज दी थी। अब ये बात इनकी पत्नी यानी onake obavva को पता चल गई कि यहाँ पर सैनिक जो है वो हैदर अली के आ गए हैं और ये यहाँ पर हमला करने वाले हैं। अब इनके पास इतना टाइम नहीं था कि ये जाकर अपने पतिदेव को बता सकें कि हाँ अभी हमला हो रहा है। तो इन्होंने क्या किया, इन्होंने क्या किया, आप ये देखिए, इनके पास ये एक, एक लठ, लठ कह सकते हैं हरियाणा में तो इसको लट्ठी कहते हैं, एक बड़ी सी लकड़ी, मोटी सी लकड़ी। इवन यहाँ पर आप देखिए जो है फसल कूटने के लिए, पुराने टाइम में इसको फसल कूटने के लिए यूज़ किया जाता था। काफ़ी मोटी है ये, यहाँ पर आप समझ सकते हैं। यहाँ पर देखिए जो बच्ची को यहाँ पर दे रखी है, काफ़ी ज़्यादा ये मोटाई में है, बड़ी है, बड़ी लकड़ी है। तो इसको पहले फसलों को कूटने में इनका यूज़ किया जाता था। तो क्या हुआ, इन्होंने सोचा कि मैं अपनी पत्नी, अपने पति को ना बताकर मैं ही यहाँ पर संभाल लेती हूँ। तो इन्होंने एक मिनट, एक चीज़ मैंने आपको दिखानी थी, ये ये शायद कहाँ मिस कर दी, हाँ ये देखिए। तो जो ये ये कुंडी कहते हैं इसको, तो यहाँ से जो थे वो सैनिक आ रहे थे। तो इन्होंने क्या किया, onake obavva ने, इन्होंने ये एक लठ लिया या एक इतनी मोटी लकड़ी ली, तो इन्होंने ये लिया और जैसे ही सैनिक यहाँ से आता हैदर अली के, उनके सर पे मारती और सर पे मारकर उनको मारकर एक साइड में लगा देती। ऐसे ऐसे करते करते उन्होंने काफी सारे लोग सैनिकों को इन्होंने मार दिया। अब क्या हुआ, अब यहाँ पर इनके पतिदेव को इंतजार कर रहे थे पानी का, तभी पानी आएगा पानी आएगा, पानी आया नहीं। तो उन्होंने देखा इतना टाइम हो गया, onake obavva कहाँ गई। तो जब ये देखने गए तो इन्होंने जाकर देखा कि onake obavva तो भाई मार मार के इन सैनिकों को एक साइड में लगा रही हैं। ये वहीं का दृश्य है। इवन आज की डेट में यहाँ पर लोग घूमने जाते हैं, मैं वो इमेज लेकर नहीं आया हूँ। इस फोर्ट के ऊपर यहाँ पर इस चित्रदुर्ग में लोग घूमने जाते हैं, यहाँ पर इवन लोग यहाँ पर भी आते हैं घूमने, कुंडी कहते हैं इस जगह को, तो काफ़ी ज़्यादा फेमस है ये। तो जब इनके पति यहाँ पर इनको देखने आए तो इन्होंने देखा कि इन्होंने तो सैनिकों को मार मार के एक साइड में कर रखा है। तब इन्होंने अपनी रणभेदी, ये ये रणभेदी बांसुरी बजाई और यहाँ पर बाकी की सेना आ गई। अब onake obavva का क्या हुआ, onake obavva जब ये कर रहे थे, साथ ही साथ वो चीख चीख के बाकी के सैनिकों को बुला भी रही थी कि हमला हो गया है, हमला हो गया। तो इससे ये जब ये कर रहे थे, इनके पीछे से आके किसी ने इनके पीछे मतलब पीठ में तलवार मार दी, जिससे उनकी मृत्यु हो गई, वीरगति को ये प्राप्त हो गई। तो ये वो कहानी है। इस कहानी को इनका नाम इतना ज़्यादा मतलब वहां पर गर्व से लिया जाता है। छोटी-छोटी बच्चियों को अगर वहां पर कोई वीरता का काम कर देते हैं तो उनको onake obavva कहकर पुकारा जाता है। तो ये onake obavva है जिन्होंने हैदर अली के सैनिकों को चित्रदुर्ग में आने से पहले ही ये सब किया था। क्लियर? तो आ, आप देख पा रहे हो कि बेंगलुरु में ओबावा स्क्वाड के नाम से एक पुलिस, ओबावा स्क्वाड पुलिस है बेंगलुरु में। ये बेंगलुरु के अंदर है, बेंगलुरु से 200 किलोमीटर दूर है चित्रदुर्ग। और onake obavva जो है वो बटालियन के नाम से एक चित्रदुर्ग में भी है बटालियन पुलिस, महिला पुलिस के लिए। तो यहाँ पर है एक स्टेडियम भी है, मैंने बता चुका हूँ। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, मूवीज़ भी इनके ऊपर बन चुकी हैं। एक वीरांगना की कहानी, तो मुझे लगा कि ये चीज़ आप लोगों को पता होनी चाहिए, इसलिए आपके लिए लेकर आया हूँ। और आप लोगों को अगर इसकी पीडीएफ चाहिए तो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिलेगा टेलीग्राम का, तो जाकर वहाँ पर आप कर सकते हैं, ज्वाइन कर सकते हैं, वहाँ पर आप इनको ले सकते हैं। ओके, तो बस आज के लिए इतना ही था इस वीडियो में। Thanks for watching this video, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।